हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं विश्व। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में dollar function का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। dollar function का इस्तेमाल किया जाता है किसी भी डिजिट या नंबर के आगे करेंसी का सिंबल लगाने के लिए। करेंसी का सिंबल वही आएगा जो आपके laptop में बाय डिफॉल्ट सेट होगा। अगर आपके laptop में रुपीस सेट है तो रुपीस दिखाएगा, अगर आपके laptop में डॉलर सेट है तो डॉलर दिखाएगा। डॉलर नाम से कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि ये माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया, वहाँ की जो करेंसी है उसका नाम डॉलर है, इसलिए इसका नाम डॉलर रखा है, ठीक है। लेकिन सिंबल वही आएगा, मतलब उस उसी करेंसी का सिंबल आएगा जो आपके laptop में बाय डिफॉल्ट सेट होगा। तो अब मान लीजिए कि यहाँ पर हमें dollar function का इस्तेमाल करना है, तो हमने यहाँ पे इक्वल टू टाइप किया, उसके बाद डी ओ डबल एल, जैसे ही आपने डी ओ डबल एल लिखा, नीचे देखिए dollar function यहाँ पर आ गया, ये देखिए, ठीक है। डबल क्लिक करिए, dollar function ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हम दो तरीके से देखेंगे, पहले तो बिना पॉइंट लगाए देखेंगे, सॉरी पॉइंट लगा के देखेंगे, उसके बाद बिना पॉइंट लगाए भी देखेंगे। तो ये देखिए dollar function यहाँ पर पर ओपन हो गया। अब हम चाहते हैं कि ये नंबर जो है इसके आगे डॉलर का सिंबल आ जाए, तो हमने इस सेल को सेलेक्ट किया, उसके बाद ब्रैकेट यहाँ पे हमने क्लोज किया। जैसे ही आप इंटर बटन प्रेस करेंगे तो ये देखिए थर्टी थ्री डॉलर यहाँ पर आ गया, लेकिन पॉइंट जीरो जीरो भी आ रहा है। अब अगर आप ये चाहते हैं कि जीरो जीरो ना आए तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसी फॉर्मूले के आगे कॉमा लगा करके एक जीरो यहाँ पर टाइप कर देंगे, उसके बाद बाहर क्लिक करिए और इंटर बटन प्रेस कर दीजिए।